ओम श्री गुरुवे नमः। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल पर। तो आज शुक्रवार का भी दिन है, तो आइए आज हम जानते हैं कि शुक्र का अगर प्रथम भाव यानी कि लग्न में शुक्र है तो उसका फलादेश कैसे करेंगे। तो आज संपूर्ण फलादेश समझेंगे। शुक्र का प्रथम भाव यानी venus in first house. तो उसके पहले दो तीन चीज़ें जान लें। एक तो शुक्र का जो शुभ भाव होता है वो दूसरा है, तीसरा है, चौथा है, पांचवा है, सातवां है, आठवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां है। शुक्र के जो अशुभ भाव माने जाते हैं पहला, छठवां और नौवां माना जाता है। साथ ही शुक्र की जो उच्च राशि है वो मीन राशि है और नीच राशि जो है वो कन्या राशि है। शुक्र का जो कारक भाव हो सातवां माना जाता है, यानी सातवां भाव जो है वो शुक्र का कारक भाव है। शुक्र के जो मित्र हैं वो शनि हैं, बुध हैं, केतु हैं। इनकी जो शत्रुता है सूर्य से है, चंद्रमा से है और राहु से है। इसके अलावा मंगल व गुरु के साथ शुक्र के मध्यम संबंध हैं। हालांकि गुरु इनके अपोजिशन में जरूर रहते हैं, फिर भी मध्यम संबंधी हैं। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखें कि शुक्र अगर लग्न में है तो उसके साथ कौन सा ग्रह है या शुक्र कौन सी राशि में बैठे हैं, साथ ही उस पर किन किन ग्रहों की दृष्टियां पड़ रही हैं, वो मित्र हैं, शत्रु हैं इत्यादि का जरूर ध्यान रखें। यानी कि सामान्यतः हम देखें तो प्रथम भाव जो शुक्र का जो है वो अशुभ माना जाता है। ये बेसिकली इसलिए अशुभ माना जाता है क्योंकि शुक्र अगर लग्न में है तो कहीं न कहीं व्यक्ति को आलसी या विलासी, भोगी इस तरह की जो है चीज़ें देते हैं। तो एक पुरुषार्थ व्यक्तित्व के लिए अच्छा नहीं माना जाता। हालांकि एक तरह से स्त्रैण गुण प्रदान करते हैं अगर लग्न में रहते हैं तो व्यक्ति को। तो वैदिक ज्योतिष के अनुसार फलादेश क्या होगा अगर लग्न में है शुक्र? तो लग्नस्थ शुक्र रहने से जातक जो है गौरवर्ण होगा और सुंदर शरीर का होता है। उसकी कमर पे, कांख पे, पेट और गुह्य अंगों में वर्ण अथवा तिल होता है तथा वह वात पित्त से दुखी होता है, यानी वात संबंधित या पित्त संबंधित उसको रोग होते हैं। ऐसा जातक जो है अनेक कला का जानने वाला होगा, विद्वान होगा, काव्य शास्त्र प्रेमी होगा, वार्ता में कुशल होगा, गणितज्ञ होगा, विनय संपन्न होगा, धर्मात्मा होगा, धनी और अपनी स्त्री से प्रेम करने वाला होगा और राजा से अनुग्रहित होता है। उसे मधुर सुगंधित द्रव्य अर्थात पुष्पादि से भी प्रेम होता है, इत्र वगैरह से भी प्रेम होता है अगर लग्न में शुक्र हो तो। इसके अलावा शुक्र के साथ अगर शुभ ग्रह हो तो जातक जो है उसका शरीर स्वर्ण तुल्य होता है, यानी सुंदर शरीर होता है और अनेक वस्त्राभूषण से भी वह अलंकृत होता है।
यदि शुक्र पाप ग्रह से दृष्ट हो जाए अथवा पाप ग्रह के साथ हो अथवा शुक्र अस्त हो जा रहा हो, यानी सूर्य के अत्यधिक नज़दीक पहुंच जाए, तो ऐसी स्थिति में जातक को वात श्लेष्मा यानी कि आर्थराइटिस नामक जो रोग होता है आज के समय में, वह हो जाता है, यानी उसके विकार से वह पीड़ित रहता है। यदि लग्न का स्वामी राहु यानी कि लग्न में शुक्र है और लग्नेश जो है वो राहु के साथ कहीं बैठ जाए, तो ऐसी स्थिति में अक्सर ऐसा होता है कि जातक आबन जूल नामक रोग, जो कि अंडवृद्धि कहते हैं, उससे पीड़ित होता है। इसके अलावा अगर लग्न में शुक्र है और चतुर्थ स्थान में शुभ ग्रह हो तो अत्यंत शुभ माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में जातक अत्यंत प्रतापी और हाथी रखने वाला होता है, यानी वाहन की सुख सुविधा से संपन्न होता है। इसके अलावा अगर लग्न में शुक्र जो है वो स्वगृही हों तो ऐसी स्थिति में राजयोग होता है, यानी कि लग्न में या तो दो नंबर हो या सात नंबर हो, वृषभ हो अथवा तुला हो, तो ऐसी स्थिति में उस जातक को राजयोग होता है। शुक्र अगर षष्ठ, अष्टम अथवा द्वादश स्थान के स्वामी हो अथवा बलहीन हो जाएं, तो ऐसी स्थिति में अक्सर होता है कि जातक को दो स्त्री का योग होता है, यानी उसको दो विवाह होता है, या तो कहीं उसका अफेयर होता है, उसके भाग्य में घटती बढ़ती होती रहती है और उसकी बुद्धि भी उत्तम नहीं होती है अगर पाप ग्रह से पीड़ित हो जाए या छः आठ बारह का शुक्र स्वामी हो किसी भाव में इनमें से। इसके अलावा लग्नस्थ शुक्र होने से जातक को सत्रहवें वर्ष में उम्र के परिस्त्री गमन का संयोग होता है। अब देखते हैं कि लालकिताब का क्या मत है। अगर शुक्र प्रथम भाव में है तो लालकिताब ये कहता है कि ऐसे व्यक्ति का भाग्य भी उज्जवल होता है। शुक्र प्रभावी होने से एक तरफा चाल का स्वामी होगा, यानी जिस पर मेहरबान हुआ उस पर अपनी जान भी न्यौछावर कर देगा और जिसके विरुद्ध हुआ उसकी मिट्टी खराब कर देगा। इसके अलावा चूंकि अत्यधिक व्यक्ति भोगी विलासी हो जाता है तो दिन प्रतिदिन जवानी ढलती चली जाएगी, शक्ति का ह्रास होता चला जाता है। ऐसे जातक का बीमारी चारपाई पर लेटने के लिए विवश कर देती है। ऐसा व्यक्ति स्त्रियों का दीवाना होता है, वह दो दो स्त्रियों से बच्चे बनाने वाला यानी कि संबंध बनाने वाला होता है। अब अगर शुक्र का फलादेश कर रहे हैं तो शुक्र का स्वभाव और उसके बारे में कुछ तथ्य जान लेना अति आवश्यक है। तो देखते हैं नेचर क्या है venus का। यह वृष और तुला का स्वामी है, मीन में उच्च और कन्या में नीच का होता है और इनमें जो मीन और कन्या में क्रमशः सत्ताईस अंश पर परम उच्च होगा और परम नीच भी होगा। तुला का जो स्वगृही होगा यानी तुला राशि में, उसमें दस अंश तक यानी जीरो से दस डिग्री तक इसका मूल त्रिकोणस्थ होता है। हालांकि जातक पारिजात में बीस अंश तक बताया गया है और शंभु होरा प्रकाश में पंद्रह अंश तक पंद्रह अंश तक बताया गया है कि इसका मूल त्रिकोणस्थ होना लिखा है। तो मूल त्रिकोणस्थ और बाकी जो अंश बचेंगे उसमें स्वगृही होगा, यानी मूल त्रिकोणस्थ में स्वगृही से ज़्यादा प्रभावी होगा, उससे अच्छा फल देगा।
शेष में यह स्वगृही कहलाता है। स्वभावतः शुक्र शुभ ग्रह है। काल पुरुष जो है उसकी एक काम चेष्टा का सूचक है। यह अनेक तरह के रंग का बोध कराता है। इस ग्रह के प्रभाव से जो जातक का रंग होता है श्याम गौर होता है, यानी कि जिसको हम गेहुआ रंग कह सकते हैं, सांवला गोरा रंग मिलाकर। और यह शुक्र जो है दक्षिण पूर्व दिशा का स्वामी है। यह छठवें स्थान में अगर होता है तो निष्फल हो जाता है, ये काफ़ी अशुभ माना जाता है। और सातवें स्थान में भी अनिष्टकारी होता है। इसके अलावा वक्री होने से व चंद्रमा के साथ रहने से इसमें चेष्टा बल प्राप्त होता है इसको। यह एक स्त्री ग्रह है और पंचभूत में जल का सूचक है, अतः इसको जल ग्रह भी कहते हैं। यह कफ और वीर्य धातु का कारक है। इसके अलावा इससे काम संबंधित चीज़ें जो हैं, कार्यकलाप हैं, सुख हैं, गान विद्या है, काव्य है, पुष्प है, आभरण है, नेत्र, वाहन, शैया सुख, विभव, कविता, राज्य योग और स्त्री आदि तथा श्रृंगार से संबंधित जो चीज़ें होती हैं उन सब का एक कारक होता है। यानी इन सब चीज़ों का विचार जो है कुंडली में शुक्र की स्थिति से ही किया जाता है। सांसारिक सुख का विचार भी इसी ग्रह से किया जाता है। यह सप्तम स्थान का कारक है और अपने स्थान से यह सातवें भाव पर जो है पूर्ण दृष्टि रखता है। इसके अलावा यह कृष्णा और गौतमी नदियों के बीच के देशों का स्वामी है। और दिन में अगर जन्म होता है जातक को तो कभी-कभी शुक्र से जो है माता का भी विचार किया जाता है। अब देखते हैं शुक्र अगर प्रथम भाव में है तो क्या-क्या सावधानियां और उपाय टोटके करना चाहिए। और अगर शुक्र प्रथम भाव में है तो व्यक्ति को अपने चरित्र को उज्जवल बनाए रखना चाहिए, स्वयं पर संयम बनाए रखें तथा अनैतिक कार्यों में लिप्त ना रहें, अपना चरित्र सदैव उज्जवल रखें। इसके अलावा एक टोटका है कि काली गाय की सेवा करें तो लाभ होता है। अगर शुक्र प्रथम भाव में अशुभ है तो काली गाय की सेवा करना चाहिए। बड़ों की उस जातक को सदैव उनकी आज्ञा का पालन करना चाहिए, इससे, इससे कष्टों का निवारण होता रहेगा। इसके अलावा एक रिस्ट्रिक्शन है कि मिठाई अथवा मीठा रात्रि में कदापि ना खाएं। जैसा कि एक पिछले भी वीडियो में था कि अगर शुक्र, सूर्य और शुक्र की युति हो, कहीं अशुभ युति हो, तो भी व्यक्ति को गुड़ खाने से बचना चाहिए, यानी मीठा खाने से। दूध अथवा दही से अपने सिर को धोएं तो भी लाभ होता है इनकी अशुभता में। और अपने भोजन का कुछ अंश गाय, कुत्तों और पक्षियों को खिलाते रहें तो इससे भी शुक्र जो है अगर प्रथम भाव में है तो अनुकूल होते हैं। तो ये शुक्र ग्रह के बारे में था। अब अगली वीडियो में हम जानेंगे कि शनि ग्रह का संपूर्ण फलादेश करेंगे अगर शनि आपकी कुंडली में लग्न में है और उनके क्या-क्या फलादेश हैं, इस पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।